नमस्कार, आप देख रहे हैं Des Haryana Tv और इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। हरियाणा में विधानसभा चुनावों का ऐलान हो चुका है। जी हां, election commissioner of India Rajiv Kumar ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हरियाणा में इलेक्शन का ऐलान कर दिया है। जी हां, हरियाणा में विधानसभा चुनावों का ऐलान हो चुका है और 5 सितंबर 2024 को गजट नोटिफिकेशन होगा। नॉमिनेशन की आखिरी तारीख जो है वो 12 सितंबर 2024 है और स्क्रूटनी जो है वो 13 सितंबर 2024 को की जाएगी। नॉमिनेशन विड्रॉल की तारीख जो है वो 16 सितंबर 2024 है और डेट ऑफ पोल जो है, जी हां, हरियाणा विधानसभा के चुनाव जो है जिस दिन वोट डाले जाने हैं वो है 1 अक्टूबर 2024 और 4 अक्टूबर 2024 को काउंटिंग होगी। ये ऐलान इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया की तरफ से किया गया है। इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। चार अक्टूबर, 4 अक्टूबर 2024 को हरियाणा में नई सरकार बन जाएगी, या फिर हम ये कहें कि 4 अक्टूबर 2024 को ये फैसला हो जाएगा कि हरियाणा में नई सरकार किसकी बनने वाली है। 1 अक्टूबर 2024 को चुनाव होने हैं और जैसे ही वोट डलेंगे 4 अक्टूबर को फैसला आ जाएगा। गजट नोटिफिकेशन 5 सितंबर को होगी और लास्ट डेट जो है नॉमिनेशन की वो 12 सितंबर है। इसके बाद स्क्रूटनी जो है नॉमिनेशन की वो 13 को होगी और 16 सितंबर जो है वो कैंडिडेट उस दिन जो है अपना नाम वापस ले सकते हैं और इसके बाद 1 अक्टूबर को जो है वो चुनाव होंगे हरियाणा में। तो ये हरियाणा में विधानसभा चुनावों से जुड़ी हुई बड़ी खबर और इसी के साथ आज ही, आज ही से हरियाणा में आचार संहिता भी लग गई है। जैसे ही इलेक्शन कमिश्नर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए उसी के बाद हरियाणा में आचार संहिता जो है वो लग गई। तो इस वक्त की बड़ी खबर, हरियाणा में विधानसभा चुनावों को लेकर तैयारियां जोरों शोरों से थी। कांग्रेस अपनी तैयारी कर रही थी, बीजेपी अपनी तैयारी कर रही थी, सभी पार्टियां अपनी अपनी तैयारियों में जुटी हुई थी और इसी बीच ये बड़ी खबर कि हरियाणा में इलेक्शन जो है वो डिक्लेयर हो चुके हैं। 1 अक्टूबर को मतदान होगा, 4 अक्टूबर को नतीजे आ जाएंगे और फिर ये साफ हो जाएगा कि हरियाणा में किसकी सरकार बनने जा रही है। तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं, आपका क्या कहना है, आप क्या सोचते हैं कि हरियाणा में अब की बार किसकी सरकार बनने जा रही है? आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इसके साथ ही जम्मू कश्मीर के लिए भी चुनावों का ऐलान कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर में 3 फेज में इलेक्शन होने जा रहे हैं। 18 सितंबर को पहली वोटिंग होगी, यानी पहले फेज की वोटिंग होगी। 25 सितंबर को, 25 सितंबर को दूसरे फेज की वोटिंग और 1 अक्टूबर 2024 को तीसरे फेज की वोटिंग होगी और काउंटिंग 4 अक्टूबर 2024 उस दिन फ्राइडे है, यानी शुक्रवार के दिन जो है वो वोट, अ, काउंटिंग होगी और इसी के साथ ये भी तय हो जाएगा कि जम्मू कश्मीर में अब की बार किसकी सरकार बनने जा रही है।